हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे जो कि मैं आपको maths pedagogy के इंपॉर्टेंट 2011 से लेकर 2018 तक किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं, वो मैंने एक सीरीज स्टार्ट कर रखी थी, जिसकी मैंने आपको इंपॉर्टेंट कुछ वीडियोस करवा दी थी। अगर आपने देखी होंगी तो आपको पता होगा, नहीं देखी तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है या फिर चैनल में मैंने अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है, वो वहाँ पर जाकर आप देख सकते हो। और प्लेलिस्ट में कैसे जाते हैं तो मैंने आज एक वीडियो अपलोड करी है, वहाँ पर वो वीडियो को आप वॉच करके पता कर सकते हो। ओके, तो उसी सीरीज को आगे ले जाते हुए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में आज बात करेंगे। कुछ लेंथी क्वेश्चंस हैं आज, लेकिन हम बात सब क्वेश्चनों के बारे में करेंगे। ओके, तो इस वीडियो को आप एंड तक देखते रहेगा, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हो DK Gupta online videos for government exam. चलिए शुरू करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन, मुक्त अंत वाले प्रश्न की पहचान कीजिए। तो आपको नीचे कुछ ऑप्शंस दे रखे हैं, इसको आपको उनमें से वो चुनना है जो कि मुक्त अंत वाले, मतलब जिनके उत्तर एक से ज़्यादा हो उन्हें मुक्त अंत वाला कहा जाता है। तो पहला क्वेश्चन का ऑप्शन देखो क्या बोल रखा है, परीक्षित विमानों 5 सेंटीमीटर, 2 सेंटीमीटर और 5 सेंटीमीटर का एक घनाभ बनाता है। एक घन को बनाने के लिए ऐसे कितने घनाभ की आवश्यकता होगी? दूसरा ऑप्शन, अभाज्य गुणनखंड पद्धति का प्रयोग करते हुए 512 का घनमूल ज्ञात कीजिए। तीसरा, 10 के घन को ज्ञात कीजिए। या चौथा, कोई 5 संख्या लिखिए जिनका घन, यहाँ हल्का सा मिसप्रिंट हो गया, घर हो गया, लेकिन ये घन होना चाहिए था, 64 से अधिक हो। तो देखो ऑप्शन 3 जो शुरू के हैं, जैसे कि आपका 5, 2 और 5 सेंटीमीटर का इस्तेमाल करते हुए आपको घनाभ बनाने और उसकी कितनी आवश्यकता होगी वो आपको बताना है। या फिर दूसरा देखिए, वो भी आपका कैसा है, बंद अंत वाला, उसमें एक ही क्वेश्चन का एक ही तरीके से सॉल्यूशन होगा। ऐसे मैं आपको बोलूं कि कोई ऐसी चीज चुनिए जो आपके लिए क्या हो, मैथमेटिक्स के लिए उपयोगी है, तो वहां पर आप मैथमेटिक्स के लिए कोई चीज उठाओगे ना, तो वही यहाँ पर यह आपको बांध रखा है 5, 2 और 5 के सेंटीमीटर के अंदर। दूसरा, अभाज्य गुणनखंड पद्धति का प्रयोग करते हुए 512 का घनमूल निकालिए, मतलब क्यूब रूट निकाले। तो क्यूब रूट निकालने का वो एक सिंपल तरीका है, उस तरीके से निकालोगे तो एक ही आंसर निकलेगा। 10 का घन ज्ञात करोगे तो भी एक ही प्रकार से निकलेगा। लेकिन ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है, कोई 5 संख्या ऐसी लिखनी है जिसका घन क्या होना है, आपको 64 होना है, मतलब इसके एक से ज़्यादा उत्तर है। खुद ही बोल रहा है 5 संख्या बतानी है आपको जिनके क्या हो, घन क्या हो जिनका 64 से अधिक हो। तो आपका देख लगते हो घन यानी कि मतलब यहाँ पर घन का मतलब क्या होता है, आपका क्यूब होता है। तो आप 3 का देखोगे तो 3 9 और 9 तिया 27, ये हो गया। 4 का देखोगे तो 64, 5 का देखोगे तो 125। तो 5 से ऊपर जितने भी आप बनाओगे वो सारे के सारे क्या होंगे आपके 64 से अधिक होंगे। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा मुक्त अंत वाला प्रश्न है? तो दोबारा आपका एक बार और रिपीट करके क्वेश्चन पूछा गया था, लेकिन ऑप्शन देखो कुछ इस प्रकार से था, कौन सा बड़ा है, एक बटे तीन या सात बटे पाँच। दूसरा, दो पॉइंट सात में बड़ी कोई चार संख्या लिखो, मतलब दो पॉइंट सात से आपको बड़ी कोई चार संख्या लिखनी थी। नेक्स्ट है दो पॉइंट सात से सात ज़्यादा क्या होगा, और नेक्स्ट है पच्चीस इकहत्तर उन्नीस नौ आठ सत्रह पिचासी संख्या को आरोही क्रम में लिखिए। तो देखने से पता लगता है ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था। दो पॉइंट सात से आपको कोई बड़ी दो चार संख्या लिखनी थी। तो अगर आपसे पूछ बोला जाए, मैं अगर मैं आपको बोलूं कि पाँच से कोई पांच बड़ी संख्या लिखो, तो कई बच्चे छः सात आठ नौ लिखेंगे, कई बच्चे दस पंद्रह बीस पच्चीस कुछ भी लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि इसका आंसर जो है वो एक से ज़्यादा है। लेकिन आप ऊपर तीनों के ऑप्शन चेक करोगे तो उनका एक ही उत्तर मिलेगा आपको। ओके, तो मुक्त अंत वाला प्रश्न कौन सा हो गया? ऑप्शन नंबर सेकंड सही था इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित पर विचार करो, पाँच जमा तीन इस समिति उत्तर प्रश्न का उत्तर तदनुरूपी मुक्त उत्तर प्रश्न होगा। तो आपका पाँच जमा तीन को मुक्त उत्तर प्रश्न बनाने के लिए किस प्रकार का प्रश्न बनाओगे? पहला, कोई ऐसी दो संख्या बताइए जिसका योग आठ है। दूसरा, पाँच और तीन का योग क्या होगा? पाँच और तीन का योग ज्ञात करो। पाँच में क्या जोड़ा जाना चाहिए ताकि आठ प्राप्त हो। तो सही आंसर जो होगा वो आपका, इसमें से आपको ऐसा प्रश्न बनाना है कि वो मुक्त अंत वाला बन जाए आपका। तो देखो, अगर आपसे मैं ये बोल दूं कोई ऐसी दो संख्या आप बताइए जिसका योग क्या हो, आठ हो, तो पाँच जमा तीन, तीन जमा पाँच, दो जमा छः, छः जमा दो, एक जमा सात, सात जमा एक, कुछ भी बता सकते हो आप। तो वहाँ पर सबका उत्तर क्या आ रहा है आपका, आठ हो रहा है। और मुक्त अंतर क्या हो गया इसी प्रकार से। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा खुला अंत वाला प्रश्न है? तो मुक्त अंत और खुला अंत दोनों एक ही प्रकार के नाम है, बस थोड़ा सा चेंज कर देता है, नाम उसका वही होता है ओपन एंडेड इंग्लिश में जिसे आप कहते हो। तो कौन सा है इसमें से? पहला, आप पंद्रह को तीन से गुणा किस प्रकार करोगे? दूसरा, कोई दो संख्या लिखिए जिसका गुणनखंड 45 हो। तीसरा, संख्या रेखा का प्रयोग करते हुए तीन बार 15 का मान ज्ञात कीजिए या 15 गुना तीन का मान ज्ञात कीजिए। तो कौन सा है आपका? तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर होगा आपको। कोई दो संख्या लिखनी है आपको जिसका गुणनखंड, इंग्लिश में गुणनखंड को क्या कहा जाता है, प्रोडक्ट कहा जाता है, 45 से ज़्यादा हो तो पाँच निम पैंतालीस होता है आपका। लेकिन दो संख्या से आपको बतानी है जो गुणनखंड क्या हो, 45 होना चाहिए। तो पाँच निम पैंतालीस से लिख सकते हो या फिर नौ पंजे पैंतालीस से लिख सकते हो, या फिर ऐसी कोई संख्या जो मल्टीप्लाई करने पर 45 आता हो। बहुत क्वेश्चन बहुत आते हैं आपके ऐसे। ओके, तो एक से ज़्यादा उत्तर है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निबंध प्रतियोगिता के आयोजकों ने यह निर्धारित किया कि विजेताओं को रुपए सौ का पुरस्कार मिलेगा और जो प्रतिभागी जीत नहीं पाएगा उसे पच्चीस रुपए का पुरस्कार मिलेगा। कुल पुरस्कार की राशि वितरित की गई, मतलब बांटी गई कितनी, तीन हजार रुपये। यदि प्रतिभागियों की कुल संख्या तिरसठ है तो विजेताओं की संख्या ज्ञात कीजिए। नेक्स्ट क्या बोल रखा क्वेश्चन, आगे पढ़ते हैं। गणित संकल्पनाओं की जांच के अलावा शिक्षक विद्यार्थियों के साथ चर्चा करते हुए इस प्रश्न के माध्यम से किन मूल्यों का विकसित करना चाहता है। तो इस प्रकार के प्रश्न पूछकर विद्यार्थियों के अंदर किस चीज़ की विकसित करना चाहता है वो, पहला, अच्छा निबंध लिखने की योग्यता महत्वपूर्ण है। दूसरा, सामाजिक मुद्दों पर विचार को लिखने का विकास नियमित आदत के रूप में किया जा सकता है और निबंध प्रतियोगिता में भागीदारी एकता के माध्यम से आप अपने विचारों को सार्वजनिक करने के अवसर भी प्राप्त कर सकते हैं। या तीसरा, जीतना भागीदारिता से अधिक महत्वपूर्ण है या भागीदारिता से अधिक महत्वपूर्ण है आपका। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर आपका पूछा क्या गया था, एक ऐसा क्वेश्चन जो न्यूमेरिकल रूप में था और बच्चे के अंदर किस चीज़ का विकास करना चाह रहा था। तो ऑप्शन नंबर सेकंड देखो, इतना लंबा ऑप्शन दे रखा है और आपको सारी चीज़ें इसमें विस्तार से बता रखी है। जैसे कि सामाजिक मुद्दे पर आप विचार करने के लिए लिखने के लिए कह रहे हो, क्योंकि सामाजिक मुद्दा क्या है, जीत रहे हैं उसमें भाग लेना है या नहीं लेना, या प्रतियोगिता जीतना इंपॉर्टेंट है या भाग लेना इंपॉर्टेंट है, इस प्रकार की विचार के लिए बारे में नियमित रूप से आप बच्चों के अंदर आदत के रूप में विकसित करना चाहते हो, या निबंध प्रतियोगिता में भागीदारिता एकता के माध्यम से आप अपने विचारों को सार्वजनिक करने के लिए क्या कर रहे हो, एक अवसर ढूंढ रहे थे और वो आपको मिल गया। तो इस चीज़ को आपको सामने प्रस्तुत किया जा रहा है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, फरहान ने विद्यालय के पुस्तकालय में जाने पर यह पाया कि कहानी अनुभाग में रखी सौ पुस्तकें नष्ट हो गई है, बीस पुस्तकों को किसी को पता नहीं है और दो सौ उन्नीस पुस्तकें अलमारी में रखी है और एक सौ बत्तीस पुस्तकों को बच्चों को पढ़ने के लिए दिया गया है। पुस्तकालय में कुल कितनी कहानियों की पुस्तकें थी? तो शिक्षक के द्वारा प्रश्न निम्नलिखित में से किस मूल्य को पढ़ाया सकता है? तो इसके द्वारा बच्चों के किस चीज़ की ज्ञान का विकास किया जा सकता है? पहला, पुस्तकों की अच्छी देखभाल करना। दूसरा, संयोग की संवेदनशीलता। तीसरा, अन्यों की सहायता करना। या चौथा, अन्य के साथ पुस्तक की साझेदारी करना। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट देखो बिल्कुल सही आंसर होगा, पुस्तकों की अच्छी देखभाल करने के बारे में आप बच्चों को अवेयर कर सकते हो, क्योंकि जो पुस्तकालय का वो आपका इंचार्ज था उसको ये भी पता है कि सौ बुक में से बीस बुक कहाँ चली गई है, किसी को पता नहीं है। दो सौ उन्नीस अलमारी के अंदर रखी हुई है, एक सौ बत्तीस जो है वो बच्चों को पढ़ने के लिए दी है। तो यहाँ पर सौ पुस्तकें जो थी वो नष्ट हो गई थी, तो सारी की सारी पुस्तकों के बारे में उसको पता था। तो इसके बारे में क्या होता है, वो पूरा अवेयर था, जो उसका काम था वो अपना बखूबी कर रहा था। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, गणित में निदानात्मक परीक्षण का उद्देश्य है। तो निदानात्मक क्या होता है? आपकी गलतियों को पहचानने वाला, रिमीडियल जिसे कहते हो आप इंग्लिश में। तो ऑप्शन फर्स्ट, बच्चों की समझ में निहित रिक्तियों को जानना, अभिभावकों को प्रतिपुष्टि यानी कि फीडबैक देना, या प्रगति पत्र को भरना, या फिर सत्र परीक्षाओं के लिए प्रश्न पत्र की योजना बनाना। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही देखने से पता लगता है कि बच्चों की समझ में निहित रिक्तियों को जानना, मतलब जो बच्चे की समझ होती है उसके बीच में यानी कि कोई चीज़ को समझने में, या फिर जब उनका किसी प्रकार का परीक्षण लिया जाता है उसमें कुछ गलत कर देता है या कुछ आपसे पूछा जाता है उसमें वो नहीं बता पाता, तो उस चीज़ का पता लगाने का ही निदानात्मक परीक्षण कहा जाता है, रिमीडियल टीचिंग कहा जाता है या डायग्नोस टीचिंग कहा जाता है। ओके, तो ऑप्शन नंबर इसका फर्स्ट बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि एक विद्यार्थी गणित विषय में कई बार अनुत्तीर्ण हो जाता है, मतलब फेल हो जाता है, तो यह जानने के लिए कि गणित की किस विशेष शाखा में वह कमजोर है, निम्न में से कौन सी विधि प्रयोग में लेंगे। तो क्या करा जा रहा है, कुछ ऐसी बच्चों को चेक करना है, बच्चे का ऐसा क्या कमज़ोर, ऐसी क्या स्टेजेस है बच्चे की जो बच्चा गणित में बार-बार फेल हो रहा है, और बाद में किसी चीज़ का ऐसा परीक्षण करना कि बच्चे का क्या कमज़ोर हिस्सा है, उस प्रकार को क्या कहा जाता है, डायग्नोस टेस्ट यानी कि निदानात्मक परीक्षण कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था, निदानात्मक तरीके का इस्तेमाल करके, विधि का इस्तेमाल करके बच्चों की उस कमियों का पता लगाया जा सकता है, और उस कमी का पता लगने के बाद उसको ठीक करने के लिए उपचारात्मक तरीके से ठीक किया जाता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा इस बात को। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्यार्थियों को अभिप्रेरित करने के लिए शिक्षक निर्देशन का आयोजन करता है, लेकिन निर्देशन का अपेक्षित परिमाण नहीं आ पाता है। शिक्षक के लिए सर्वश्रेष्ठ सलाह है। तो शिक्षक के लिए क्या सर्वश्रेष्ठ सलाह होगी, जो निर्देशन के लिए आयोजन किया गया था उसका परिमाण नहीं मिल रहा था। पहला, विद्यार्थी के साथ मिलकर निर्देशन की असफलताओं का कारण पता लगाना और वह उसे समझना। नेक्स्ट है, विज्ञापन समावेश के पास एक नोट भेजना जिसमें उन्होंने कक्ष में आने के लिए कहा गया है। तीसरा, निर्देशन को रोकना और उसे दोबारा करना। या चौथा, कक्षा को बताना कि निर्देशन असफल हो गया है और उनसे कारण निर्धारित करना या सहायता करने के लिए कहना। तो सही आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा कि विद्यार्थियों के साथ मिलकर निर्देशन की असफलताओं का कारण का पता लगाना और फिर बाद में उस चीज़ को लिए उसको समझाना या उसका डायग्नोस करना पूरे के पूरा। मेन रीज़न क्या है उस कारण के पीछे, वो जो निर्देशन दिया गया था उस सफलता ना होने का कारण क्या है, उस चीज़ का पता लगाना मेन सर्वश्रेष्ठ सलाह होगी। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रखा है, क्षेत्रमिति इकाई का योगनात्मक आकलन डैश के द्वारा किया जा सकता है। तो किसके द्वारा किया जा सकता है, ध्यान रखिएगा क्षेत्रमिति की बात करी जा रही है, मेंसुरेशन की बात करी जा रही है। ओके, योगनात्मक परीक्षण जिसको आप इंग्लिश में सबमेटिव असेसमेंट कहते हो, यानी कि जब साल के आपके आखिर में लिया जाता है उसको क्या कहा जाता है, योगनात्मक परीक्षण, जिसे आप उपलब्धि परीक्षण भी कहते हो। किसके द्वारा लिया जाता है, मैंने आपको बोला था पेन पेपर टेस्ट कहा जाता है उसको। ओके, तो इंग्लिश में उसको पेन पेपर और हिंदी में पेपर पेंसिल परीक्षा कहा जाता है योगनात्मक आकलन को। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। जब मैं आपको पेडागोजी करवा रहा था उसमें मैंने आपको पूरा का पूरा विस्तार से बताया था इनके बारे में। अगर आपने ध्यान से लेक्चर अटेंड करा होगा तो इसके बारे में आपको पता होगा। पांच नेम बताए थे मैंने इन्हीं के। उपलब्धि परीक्षण भी इसी को कहा जाता है, योगनात्मक पर आकलन भी इसी को कहा जाता है, इंग्लिश में सबमेटिव असेसमेंट भी इसी का कहा जाता है, पेन पेपर परीक्षण भी कहा इसे किया जाता है और पेन पेपर डाउन भी इसी को ही कहा जाता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा सारे के सारे नाम। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे आज की वीडियो में। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताइएगा कि कुल कितने क्वेश्चन आपके इसमें से सही हुए। अगर किसी क्वेश्चन में डाउट हुआ तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर करूंगा। तो आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। अगर आपने इस चैनल को Subscribe कर रखा है तो उसके साथ साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा, ताकि जैसे ही मैं आपको नई वीडियो डालूं तो उसके साथ आपको उसका नोटिफिकेशन भी मिल जाए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।